वेलकम बैक दोस्तों, मैं आनंद श्रीवास्तव आपके YouTube channel endless study center पे आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। दोस्तों 2018 B.Ed वालों के लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी लेकर आया हुआ है और क्योंकि इसमें टीजीटी की वैकेंसी भी आने वाली है और एलटी की वैकेंसी चली रही है, आप देख ही रहे हैं। और आज जो है 29 मार्च 2018 को गवर्नमेंट ने एक और खुशखबरी दे दी है B.Ed वालों के लिए। तो सहायता प्राप्त उच्च प्राथमिक विद्यालयों में होंगी भर्तियाँ, यानी कि छः से आठ तक के जो एडेड विद्यालय होते हैं, एडेड विद्यालय मतलब वो विद्यालय हो गए जो सरकार से मान्यता प्राप्त होते हैं, ठीक है, और उसमें सारे नियम कायदे, ठीक है, वो गवर्नमेंट के द्वारा ही मान्य होते हैं और सैलरी भी गवर्नमेंट के द्वारा ही दी जाती है। तो उनमें सपा कार्यकाल में इन भर्तियों पर रोक लगा दी गई हुई थी और अब बीजेपी गवर्नमेंट जो है आई हुई है तो इन भर्तियों से रोक को हटा दी हुई है। और प्रदेश में सहायता प्राप्त, देखिए इसमें लिखा भी हुआ है, उच्च प्राथमिक विद्यालय यानी junior high school six to eighth में प्रधानाध्यापक और सहायक अध्यापकों के रिक्त पदों पर भर्तियां होंगी। ठीक है दोस्तों, तो इसमें पहले ये होता था, पहले बहुत ज़्यादा धांधली होती थी और इसमें टोटल जो होता था वो मैनेजमेंट जो होता था, विद्यालय प्रबंधन जो होता था, वो अपने यहाँ भर्तियाँ सारी कर लेता था और नॉर्मल ऐसे पेपर, छोटे मोटे पेपर में गजट करवा के। लेकिन अब ये भर्तियाँ जो हैं बीएसए के अधीन होंगी, यानी कि मैनेजमेंट जो है इन रिक्त पदों की जानकारी बीएसए को देगा और बीएसए एक कमेटी बनाकर बीएसए जो है प्रस्ताव का परीक्षण कर भर्ती का विज्ञापन जारी करने की मंजूरी देंगे और सहायक अध्यापक भर्ती के समय में विषय का ध्यान रखा जाएगा। यानी कि ऐसा नहीं है कि साइंस साइंस के टीचर ही सिर्फ रख लिए जाएंगे या मैथ मैथ के टीचर रख लिए जाएंगे। ये, ये एक उच्च प्राथमिक विद्यालय में एक प्रधानाध्यापक और चार अध्यापकों की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो अब ये बहुत ही काफ़ी अच्छी चीज़ें सुनने को आज मिली हुई है और इससे संबंधित जल्दी शासनादेश जारी हो जाएगा, तो उसके लिए भी मैं आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। तो ये काफ़ी मतलब अच्छी चीज़ें हैं और मुझे लगता है कि B.Ed वालों के भविष्य जो है अब सुधरने वाले हैं। तो आगे भी अपडेट मैं आपको इसी चैनल पर देता रहूँगा, इसलिए हमारे चैनल से बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे जो भी नए नोटिफिकेशन आए वो आप लोगों को मिलता रहे। और बस आज के लिए इतना ही। Thanks for watching, thank you, धन्यवाद।